नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी लोगों का career india education में। जैसा कि 12 जून आज हो गया है, 12 जून में सेकंड SHIFT में क्या-क्या प्रश्न पूछे गए हैं मध्य प्रदेश वन रक्षक, जेल प्रहरी, जेल अधीक्षक 2023 का जो एग्जाम चल रहा है दोस्तों, उसमें क्या-क्या प्रश्न पूछे गए हैं वो प्रश्न मिल गए हैं। तो चलिए अपन चालू करते हैं शानदार क्लास को। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि एग्जाम का एनालिसिस चल रहा है और इसमें से बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं जो बार-बार रिपीट हो रहे हैं दोस्तों, है ना। तो वो आगामी समय में यदि आप लोगों का पेपर है, एग्जाम है, तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके लिए। इसके साथ साथ में कुछ ऐसी क्लासें भी चल रही हैं, जैसे कि अभी यूनेस्को की क्लास को अपन ने डाला है ना, क्योंकि यूनेस्को से लगातार प्रश्न आ रहे थे, उसके पहले करेंट के लगातार प्रश्न आ रहे थे तो उन प्रश्नों को भी डाला। इसी प्रकार से अब दोस्तों विज्ञान की क्लासें भी आया करेंगी, जो जो प्रश्न आ रहे हैं उनसे संबंधित क्लासें तुरंत अपलोड कर दी जाएंगी। चलिए दोस्तों चालू करते हैं। चालू करने से पहले हर बार की तरह बोलूंगा, टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों, क्योंकि टेलीग्राम से यदि आप लोग जुड़ जाएंगे तो इसका पीडीएफ आपको प्राप्त हो जाएगा और यहाँ जैसे ही क्लास समाप्त होती है पीडीएफ अपलोड कर दिया जाता है, आप लोग डाउनलोड करके उसको जब भी आपका मन पड़े आप उसको पढ़ सकते हैं ना। चलिए चालू करते हैं। सामान्य अध्ययन जीके और विज्ञान को इस बार साथ में ही लेके आए हैं दोस्तों। तो देखते हैं कौन कौन से प्रश्न आए थे। पहला प्रश्न है कि बैरोमीटर का आविष्कार किसने किया है? तो दोस्तों टॉरिसेली ने। किसने किया है? टॉरिसेली ने। वैसे इनका नाम आता है ई टॉरिसेली, है ना। आप लोगों ने देखा होगा लूसेंट में बहुत अच्छे से लिखा हुआ है, ई टॉरिसेली ने बैरोमीटर का आविष्कार किया था। टॉरिसेली ने बैरोमीटर का आविष्कार किया था। इसका आविष्कार 1644 में इटली में हुआ। क्लियर? इटली की राजधानी क्या है दोस्तों? रोम। ये प्रश्न बार बार पूछा जाता है, इसीलिए याद रखिएगा। इसका उपयोग वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए किया जाता है, विशेष रूप से मौसम का पूर्वानुमान लगाने और ऊंचाई का निर्धारण करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। हम लोगों ने पढ़ा है, आप लोगों ने पढ़ा होगा, विज्ञान में भी है और ज्योग्राफी में भी है। जब हम तूफान वाले चैप्टर को पढ़ते हैं तब बैरोमीटर वाला चैप्टर आता है, और जब दाब मापने वाली बात करते हैं तो विज्ञान में बैरोमीटर का आता है कि बैरोमीटर का पारा जैसे ही एकदम से नीचे आ जाता है तो दबाव कम होने की वजह से ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि अब तूफान आने वाला है, है ना। पहली बात। दूसरी बात, जब इसी का पारा धीरे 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 ऊपर चढ़ने लगता है तो हम कहते हैं कि भैया मौसम साफ हो रहा है। क्या हो रहा है? मौसम साफ हो रहा है, यानी कि हवाएं वगैरह उतनी ही चलेंगी जितनी मनुष्य के लिए आवश्यकता है। चलिए आगे चलते हैं। लोहे में जंग लगना लगने पर उसके भार में क्या परिवर्तन आता है? दोस्तों ये प्रश्न एक तरीके से देखा जाए तो महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि ये प्रश्न बार बार भी पूछा जाता है। दूसरी बात, इसमें थोड़े सा कंफ्यूजन में आ जाते हैं। आदमी सोचता है लोहे में जंग लगने से उसके भार में परिवर्तन होता है तो वो कम हो जाता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। लोहे का जो भार है दोस्तों वो बढ़ जाता है। कैसे बढ़ जाता है? क्योंकि लोहे में जंग उस समय लगती है जब आर्द्रता की उपस्थिति में लोहा ऑक्सीजन से रासायनिक क्रिया करके या अभिक्रिया करके लौह ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है, तो लोहे का जो भार है वो बढ़ जाता है। हम सोचते हैं कि लोहे में अगर देखा जाए तो जंग लगा लोहा हमने कई बार देखा है, तो हम देखते हैं कि उसमें से बीच बीच में से कहीं छेद हो गए, कहीं कुछ हो गया, तो दिमाग ऐसा लगता है कि यार शायद इसका भार कम हो गया हो, बट इसका भार जो है वो बढ़ जाता है ऑल टोटल अगर देखा जाए तो। आगे चले।
मानव आंत में कौन सा विटामिन पाया जाता है? विटामिन के। विटामिन के ने भी दोस्तों बड़ा परेशान कर रखा है, बार बार प्रश्न विटामिन के पे, बार बार प्रश्न कहीं ना कहीं होता है दोस्तों। अगर देखा जाए तो विटामिन के हैं तो विटामिन के जो है वो बड़ी आंत में बैक्टीरिया के द्वारा संश्लेषित होता है। यह रक्त का थक्का जमाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो इसके दो काम हैं दोस्तों, याद रखिएगा। एक तो देखिए ये बड़ी आंत में पाया जाता है, साथ साथ ये रक्त का थक्का जमाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। रक्त के थक्के पर शुरुआत में काफ़ी प्रश्न आए थे दोस्तों, उस समय भी मैंने कहा था, आज भी बता रहा हूँ कि रक्त के थक्के से चार महत्वपूर्ण बातें हैं, उनको देख लीजिएगा। पहली बात यह है कि यदि तत्व पूछ लेगा कि कौन सा तत्व काम आता है तो कैल्शियम काम आता है, ठीक है। दूसरी बात, यदि वो पूछेगा कि कौन सी प्रोटीन काम आती है तो आप लोग याद रखिएगा फाइब्रिनोजेन और थ्रोम्बिन। कौन कौन सी दो होती हैं? फाइब्रिनोजेन, फाइब्रिनोजेन और थ्रोम्बिन। ये दोनों प्रोटीन जो होती हैं वो रक्त में पाई जाती हैं और क्रमशः इसका थक्का जमाने के लिए काम में आती हैं। साथ साथ में यदि वो थोड़ा और डीप पूछ लेगा तो एक और होती है, वो होती है हिपरिन। हिपरिन का लेकिन काम क्या होता है? हिपरिन का काम होता है कि शरीर के अंदर रक्त का थक्का ना बनने देना, शरीर के अंदर रक्त का थक्का ना बनने देना। और हिपरिन का एक और बहुत महत्वपूर्ण गुण होता है दोस्तों, आप देखिए प्रकृति ने कितनी शानदार चीज़ें बनाई हैं, कभी कभार तो एकदम आश्चर्य लगता है कि देखिए हिपरिन जो होती है <clears throat> वो शरीर के अंदर रक्त का थक्का नहीं बनने देती, क्योंकि यदि शरीर के अंदर रक्त का थक्का बन गया तो इंसान का जीवित रह पाना मुश्किल है, क्लॉटिंग हो जाएगी, ऑक्सीजन का आदान प्रदान नहीं होगा, दम घुटने से मनुष्य मर जाएगा। पर ये जो हिपरिन होता है ये बाहर जैसे ही निकलेगा शरीर के तो ये अपने आप समाप्त हो जाता है। तो इसका भी एक तरीके से काम अगर देखा जाए तो अप्रत्यक्ष रूप से रक्त का थक्का जमाने का है, क्योंकि ये बाद में मर जाता है, बाहर निकलेगा शरीर से, जैसे ही चोट लगेगी तो हिपरिन जैसे ही बाहर जाता है तो समाप्त हो जाता है, तो रक्त की जो क्लॉटिंग है वो हो जाती है। तो देखिए रक्त के थक्के से कैल्शियम निकल के आया, फाइब्रिनोजेन, थ्रोम्बिन और हेपरिन, तीन चीजें निकल के आई। एक चीज और याद रखिएगा कि जो प्लेटलेट होती हैं वो भी रक्त का थक्का जमाने में काम आती हैं। कौन सी? प्लेटलेट, क्योंकि यही जो प्लेटलेट हैं जब रक्त का थक्का जमता है तो जो आप देखते हैं जो क्लॉट टाइप का ऐसा बना होता है वो दरअसल प्लेटलेट का ही एक विस्तृत रूप होता है, क्योंकि वो उस जाल में फंस जाया करती हैं और वही प्लेटलेट हो जाती हैं। तो ये तीन चीज़ें और विटामिन के चौथा, इन चारों को याद रखिएगा। अब यहाँ से प्रश्न आपका बाहर नहीं जाएगा यदि आपने मेरी जो पूरी बातें हैं उसको गौर किया होगा तो। आगे चलते हैं। राहुल द्रविड़ का जन्म कहाँ हुआ था? तो ये दरअसल इंदौर में हुआ था दोस्तों, 11 जनवरी 1973। अब देखिए एक प्रश्न इस तरीके के आ रहा है कि विशेष व्यक्तित्व से प्रश्न आ रहे हैं और ये प्रत्येक SHIFT में है कि भैया जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं या जिनको हम जानते हैं, उनको देखते भी हैं, समझते भी हैं, उनके जन्म मध्य और जो मध्य प्रदेश से जुड़े हैं तो उनसे संबंधित प्रश्न आ रहा है। जैसे सलमान खान का आ जाए कभी, राहुल द्रविड़ का आ जाए, आशा भोसले का आ जाए, और आ भी चुका है जैसे कि किशोर कुमार का आ जाए, तो इस प्रकार का। तो इस प्रकार की एक जो एक अब जो अगली क्लास आने वाली है वो इसी प्रकार की आएगी दोस्तों, तो उसको जरूर देखिएगा, आपके काम की है। इन्फोसिस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये बेंगलुरु में स्थित है।
हम सभी जानते हैं कि इन्फोसिस सबसे बड़ी आईटी कंपनियों में से एक है। इसके अलावा कंपनी के भारत में 9 विकास केंद्र हैं। कितने? 9 विकास केंद्र हैं और 50 कार्यालय हैं। इनके जो प्रमुख हैं वो कौन है दोस्तों? तो नारायण मूर्ति, याद रखिएगा। ठीक, इन्फोसिस से प्रश्न आया है, हो सकता है इनके प्रमुख अगली बार पूछ लिए जाएं, तो याद रखिएगा। अनुच्छेद 365 ये, अ, का संबंध किससे है? आर्टिकल 365, तो यह राष्ट्रपति शासन से है। इस अनुच्छेद को राष्ट्रपति शासन के नाम से जाना जाता है। इस अनुच्छेद के अन्य नामों में राज्य आपातकाल और संवैधानिक आपातकाल शामिल है। तो ये प्रश्न नॉर्मल था दोस्तों, है ना, इसको याद रखिएगा। एक और प्रश्न था कि ए सूटेबल बॉय किसकी पुस्तक का नाम है? तो दोस्तों याद रखिएगा, ये पटवारी में भी आया हुआ प्रश्न था। यदि पटवारी का एनालिसिस आप लोगों ने देखा होगा तो आज वाले जो पेपर आप लोगों के एग्जाम हुए हैं 12 तारीख वालों के, काफ़ी सारे क्वेश्चन सही हुए होंगे। ए सूटेबल बॉय किसकी पुस्तक का नाम है? तो विक्रम सेठ की। विक्रम सेठ एक भारतीय उपन्यासकार हैं। उन्हें उनके उपन्यास द गोल्डन गेट और ए सूटेबल बॉय के लिए जाना जाता है। द गोल्डन गेट 1986 में प्रकाशित हुआ और ए सूटेबल बॉय 1993 में प्रकाशित हुआ। चले आगे चलते हैं, इसको याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। कौटिल्य किसके मंत्री थे? तो ये सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के मंत्री थे। इन्हीं को विष्णुगुप्त कहा जाता था। चाणक्य इनको कहा जाता था। कौटिल्य चाणक्य अर्थशास्त्र के प्रसिद्ध लेखक मौर्य साम्राज्य सम्राट चंद्रगुप्त के पूर्व प्रधानमंत्री थे। क्लियर है, आगे चलते हैं। अखंड भारत का जो निर्माण हुआ, अखंड भारत की जो स्थापना हुई, जो हम देखते हैं कि कहाँ 16 महाजनपद थे और 16 महाजनपद एक समय पे आने के बाद में पाटलिपुत्र बीच में केंद्र हो जाता है और बाकी सब उनके हाथ पांव हो जाते हैं। एक तरीके से देखा जाए तो कि पूरा जो भारत है, उस भारत का जो अखंड निर्माण है वो पाटलिपुत्र को बीच सेंटर में रखकर किया गया। तो उन सब के पीछे यदि देखा जाए तो एक महान व्यक्तित्व के धनी व्यक्ति जिनको हम कौटिल्य के नाम से जानते हैं, जिन्होंने चंद्रगुप्त जैसे एक नॉर्मल व्यक्ति को अच्छी शिक्षा देकर, अच्छा योग बनाकर उस जगह पर केंद्रित किया, उस जगह पर विराजमान किया और एक अखंड भारत हम देखते हैं। उस अखंड भारत को हम काफ़ी अपना इतिहास में पढ़ते भी हैं, तो इसीलिए बार बार प्रश्न इनसे भी पूछे जाते हैं। चलिए आगे चलते हैं, क्योंकि यही वो मौर्य वंश है कि जिसके बाद में अशोक जैसा महान इंसान इसमें आते हैं। और अशोक जैसे महान इंसानों की आज अगर आप देखें तो कितने सारे स्तूप हैं, कितनी कलाकृतियां हैं उनके द्वारा जिनको हम देखते हैं, है ना। उनके मुख्य मुख्य चीजें भारत सरकार ने अपना रखी हैं। अब चलिए इसी पे चर्चा करेंगे तो पूरी क्लास ही इस पे निकल सकती है, इसीलिए चलिए अपन मेन एनालिसिस पे आते हैं। अब कौन सा प्रश्न पूछा गया था? चलिए, 12वीं पंचवर्षीय योजना का समय काल क्या था? 2012-13 से चालू होती है दोस्तों, 2016-17 पर समाप्त हो जाती है। 12वीं पंचवर्षीय योजना में 5 वर्षों की अवधि यानी 2012-13 से 2016-17 तक के लिए 8% विकास का लक्ष्य रखा गया था। आप लोगों के लिए एक प्रश्न है दोस्तों, क्या 12वीं पंचवर्षीय योजना के बाद कोई योजना आई है? और यदि आई है तो उसका समय पीरियड लिख दीजिएगा कमेंट में, और यदि नहीं आई है तो क्यों नहीं आई है ये भी बताने का प्रयास करिएगा। दोनों प्रश्न महत्वपूर्ण है। चलिए, एल्यूमिनियम का अयस्क कौन सा है? तो बॉक्साइट एल्यूमिनियम का एक प्रमुख अयस्क है, वहां पर दिया गया था ऑप्शन में। मुख्य रूप से एल्यूमिनियम ऑक्साइड, आयरन ऑक्साइड तथा कुछ अन्य अशुद्धियों से मिलकर बना होता है, इसको भी आप लोग याद रखें। इनमें से कौन सा कैल्शियम का अयस्क है? तो कैल्साइट। कौन है? कैल्साइट। फ्लोरिस्पर और डोलामाइट भी कैल्शियम के अयस्क हैं, दोनों को भी याद रखें, इंपॉर्टेंट है दोस्तों, पहला और ये दूसरा, फ्लोरिस्पार और डोलामाइट, ये आप लोगों ने पढ़ रखा होगा अन्य किताबों में। राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार सप्ताह का उद्घाटन किसने किया? देखिए अभी मैंने एक क्लास डाली हुई थी जिसमें अपन ने लगभग में देखे जाएं तो 75 क्वेश्चन कवर किए थे, वो है प्लेलिस्ट में, आप लोग जाइएगा तो वो करंट अफेयर के नाम से है कि पुराने समय में जितना भी अपना करंट अफेयर था एक तरीके से देखा जाए तो <clears throat> मार्च अप्रैल और मार्च अप्रैल से पहले अगर देखा जाए तो फरवरी, इसका एक करंट अफेयर था, तो उससे संबंधित ये प्रश्न आ गया दोस्तों। वो क्लास भी डाली थी और उसी संबंधित ये प्रश्न आ गया, तो आप लोग जरूर देख लें उन 75 प्रश्नों को। बहुत सारे तो रिपीटेड प्रश्न हैं दोस्तों उसमें, ठीक है, जो बार बार पूछे जा रहे हैं। तो राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार सप्ताह का जो उद्घाटन है वो राष्ट्रपति जी ने किया है। कौन है राष्ट्रपति जी? द्रौपदी मुर्मू है। कितने नंबर की हैं? 15वीं है। महिलाओं में देखा जाए तो दूसरी है, आदिवासी महिलाओं में देखा जाए तो वो पहली है। क्लियर है? चलिए, राष्ट्रपति ने राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार सप्ताह का उद्घाटन किया, जिसे पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा 17 अप्रैल से 21 अप्रैल 2023 तक आजादी के अमृत महोत्सव के रूप या महोत्सव के हिस्से के रूप में मनाया गया। तो इसको आप लोग याद रखें। आगे चलते हैं। भारत की जुड़वा शहरों के नाम किसे नाम से किसे जाना जाता है? तो भारत में जो ऑप्शन था दोस्तों वो हैदराबाद सिकंदराबाद था, है ना। तो इसको याद रखिएगा आप। अगर जुड़वा शहरों की बात की जाए तो काफी सारे आते हैं। शुरुआत से ही देख लिया जाए तो मान लीजिए आ जाता है सिंधु घाटी सभ्यता में जो जुड़वा शहर थे या एक विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानियां किनको कहा गया है, तो मोहनजोदड़ो हड़प्पा आ जाते हैं। यदि छत्तीसगढ़ में पूछ लेता तो दुर्ग और भिलाई, इनको भी जुड़वा शहरों के नाम से जाना जाता है। लेकिन यहाँ पर जो ऑप्शन था वो हैदराबाद सिकंदराबाद था, और अधिकतम देखा जाए तो हैदराबाद सिकंदराबाद से ही ये वाला प्रश्न आता है। ठीक है, चलिए तो देखते हैं। हैदराबाद सिकंदराबाद को जुड़वा शहर कहा जाता है। हैदराबाद में अगर देखा जाए तो तेलंगाना उसकी राजधानी है, और हैदराबाद को मोतियों का शहर कहा जाता है, और सिकंदराबाद जो है वो तेलंगाना राज्य में हैदराबाद से ही सटा हुआ है। यही इसका अन्य जुड़वा शहर है। ठीक है, आगे चलते हैं। प्रेमचंद जी की रचनाएं कौन कौन सी हैं? पूरा नाम है इनका मुंशी प्रेमचंद्र। मैंने इनकी काफी रचनाएं पढ़ी हैं, कभी पढ़िएगा। hindi को इतने अच्छे से इन्होंने लिखा है कि यदि आप उसको पढ़ेंगे ना किसी भी कहानी को, तो वो कहानी नहीं, आपके सामने पूरे चित्र चलते हुए नजर आएंगे। यानी वो देखने में तो हमको कहानी जैसी लगती हैं, पर जब हम उनको पढ़ने लगते हैं तो ऐसा लगता है कि सामने पूरी कोई ना कोई एक फिल्म चल रही है। ये इनकी एक खासियत है जो मैंने खुद भी अनुभव की है उनकी चीज़ों को पढ़कर, जैसे कि गोदान हो गई, गबन हो गई, इन दोनों को मैं पढ़ चुका हूँ।
कभी आप लोगों को मौका लगे तो आप लोग भी पढ़िएगा, है ना। तो अभी जो इसका जो प्रश्न आया था तो वो था सेवा सदन। इसके अलावा इनकी अन्य रचनाएं हैं जैसे प्रेमाश्रम है, रंगभूमि है, निर्मला भवन कर्मभूमि है, इसके अलावा गोदान है, एक कफन इनका है महत्वपूर्ण दोस्तों, पूस की एक रात, इनमें से तो बहुत सारी आप लोगों ने बचपन में ही पढ़ी होंगी पढ़ी होंगी, पंच परमेश्वर, बड़े घर की बेटी, बूढ़ी काकी, दो बैलों की कथा और 300 से अधिक, मतलब टोटल यहाँ ये बताया गया है कि इनकी 300 से अधिक जो है वो रचनाएं हैं। बहुत सारी आपने बचपन में कहाँ पढ़ी होंगी? अरे आपका जो hindi सब्जेक्ट रहा होगा उसमें आपने मुंशी प्रेमचंद्र की बहुत सारी कहानियों को देखा होगा। चलिए आगे चलते हैं, hindi में देख लेते हैं क्या क्या आया था। तो दोस्तों एक था पारितोष का विलोम शब्द क्या है, संधि के दो प्रश्न थे, वर्णमाला से एक प्रश्न है, पर्यायवाची से दो प्रश्न थे, मुहावरों से दो प्रश्न थे, विलोम से एक प्रश्न था, शुद्ध वर्तनी कर दीजिए, रस था, समास था और संधि और वाच्य काल। अगर देखा जाए तो hindi का पैटर्न दोस्तों लगभग लगभग वैसा ही है, बस जो प्रश्नों की संख्या है वो बदल जाती है और प्रश्न बदल जाते हैं, है ना। आगे देखते हैं, english में भी वही रहा, पी क्यू आर एस से पाँच से छः क्वेश्चन आए, एक्टिव पैसिव से चार पाँच, मिस स्पेल से एक, एंटोनिम से दो, सिनोनिम से दो, एरर और यहाँ पर नरेशन नहीं लिखा हुआ है तो नरेशन से भी प्रश्न थे दोस्तों, लगभग में तीन से ज़्यादा प्रश्न रहे होंगे नरेशन से, ऐसा लड़कों ने बताया है। गणित को देख लिया जाए तो गणित में भी वही दोस्तों, लाभ हानि, प्रतिशत, आयु, रेलगाड़ी, सरलीकरण, संख्या पद्धति, लघुत्तम महत्तम समावर्तक, मध्यिका, एस आई सी आई, क्षेत्रमिति, समय, कार्य, चाल और दूरी, इन सभी से प्रश्न लगभग गणित से भी आए थे। क्लियर है? तो दोस्तों आज का जो एनालिसिस है वो यहाँ समाप्त करते हैं अपन। अब इसके बाद में जो भी नेक्स्ट एनालिसिस होगा उसकी क्लास अपन लेंगे। और हाँ, अब इसके बाद जो क्लासें डलेंगी दोस्तों उन क्लासों को देखना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि अब देखिए अब विज्ञान की लगभग में दो से तीन क्लासें ऐसी डलेंगी जिनके प्रश्न बार बार पूछे जा रहे हैं। जैसे कि एक अयस्क से प्रश्न आ रहा है तो इसकी एक बढ़िया सी ट्रिक बनाकर एक क्लास डाली जाएगी, क्योंकि अयस्क से प्रश्न आ रहा है तो कुछ प्रश्न आप लोगों के क्लियर ही होने चाहिए। इसके अलावा देखा जाए तो कुछ और करेंट के ऐसे क्वेश्चन हैं जो बार बार पूछे जा रहे हैं। एक व्यक्तित्व से संबंधित प्रश्न आ रहा है कि भैया इनका जन्म कहाँ पर हुआ था, इन फलान का जन्म कहाँ हुआ था, इस तरीके का प्रश्न आ रहा है। तो ऐसी दो तीन जो क्लासें हैं वो अभी डल जाएंगी दोस्तों, तो उनको देखिएगा, बहुत जरूरी है वो, है ना। चलिए तो आज की जो अपनी क्लास है इसको अपन समाप्त करते हैं। <clears throat> मिलते हैं अगली क्लास में। टेलीग्राम से जुड़ना ना भूलें, पीडीएफ आपको वहीं मिलेगी।